Hello friends, welcome to Super Technicals. Friends, Amazon Pay से हम नॉर्मली मोबाइल या स्कैन करके पेमेंट करते हैं, पर कभी-कभी हमें ज़रूरत पड़ जाती है कि हमें bank account में पेमेंट transfer करनी पड़ती है। तो आज की video हमारी इसी टॉपिक पर है कि हम Amazon pay से bank account में पेमेंट कैसे transfer करें। तो चलिए video को शुरू करते हैं फ्रेंड्स। इसके लिए हमें अपना amazon ओपन करना है। तो amazon हम ओपन करेंगे, फिर जो नीचे की ओर चार डॉट्स हैं, चार डॉट्स के ऊपर क्लिक करेंगे और नॉर्मली जैसे हम सिंपल मोबाइल नंबर पे पेमेंट करते हैं वहाँ हम पहुँचेंगे। Amazon pay के ऊपर क्लिक करके सिंपली हम यहाँ आ जाएंगे और इसके बाद हमें सेंड मनी के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ मैंने हाईलाइट जहाँ किया है, सेंड मनी के ऊपर हम क्लिक करेंगे एंड then यहाँ टू बैंक के ऊपर क्लिक करेंगे। जो टू बैंक का ऑप्शन है इसके ऊपर क्लिक करेंगे। हम यहाँ पे क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे आपको आईएफएससी कोड डालने का ऑप्शन मिल जाएगा। आईएफएससी कोड डालेंगे, उसके बाद हमें अकाउंट नंबर डालना है जिस अकाउंट नंबर पर हमें सेंड करना है। फिर से नीचे भी सेम वही अकाउंट नंबर हमें री एंटर करना है एंड then उसके बाद प्रोसीड टू सेंड मनी के ऊपर क्लिक करेंगे। तो पहले चलिए हम ये डिटेल्स को फिल कर लेते हैं। ये डिटेल्स फिल करने के बाद हम प्रोसीड टू सेंड मनी करेंगे। अब यहाँ हमें पेमेंट डालने का ऑप्शन मिल जाएगा। ये मैंने पंद्रह सौ कर दिया एंड then पे नाउ के ऊपर क्लिक करेंगे। यहाँ हमें अपना यूपीआई पिन डालना है जो Amazon pay का यूपीआई पिन होगा एंड then इसके बाद पेमेंट हो जाएगी। तो चलिए आगे दिखाते हैं। ये प्रोसेसिंग में चली गई पेमेंट। ये प्रोसेसिंग देखिए पेमेंट हो गई फ्रेंड्स। इस प्रकार हम किसी भी bank account में पेमेंट को transfer कर सकते हैं। फ्रेंड्स video पसंद आए तो video को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching video.